Welcome students. Students, आज का टॉपिक है Berkeley एंड Hartley's method, और जो ये मेथड है वो यूज़ किया जाता है for the measurement of osmotic pressure. तो स्टूडेंट्स, इस मेथड में कई ऐसी चीज़ें हैं जो गलत पढ़ी जाती हैं या पढ़ाई जाती हैं, तो वो चीज़ें भी मुझे आज करेक्ट करनी है। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, ये एक पॉट है जिसको कहते हैं पोरस पॉट। क्यों? क्योंकि इसके सरफेस पे पोर्स होते हैं, छोटे-छोटे छेद होते हैं, ठीक। और इसके सरफेस पे डिपॉजिट की जाती है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की एक लेयर, और जो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की यहाँ लेयर चढ़ाई जाती है वो होती है, अ, कॉपर फेरोसाइनाइड की। ओके, किसकी? कॉपर फेरोसाइनाइड की। और उसका जो फॉर्मूला होता है C U two F E C N six. Okay, और ये जेली फॉर्म में होता है, इसलिए तो डिपॉजिट की जाती है। और जेली फॉर्म में होता है और बहुत स्ट्रांग होता है। ओके, और स्ट्रांग होता है इसलिए यहाँ यूज़ किया जाता है। क्यों? क्योंकि किसी प्रेशर पे फट ना जाए ये मेम्ब्रेन। ओके, तो क्योंकि हम प्रेशर एग्जर्ट करते हैं तो फटे ना, तो इसलिए ये स्ट्रांग मेम्ब्रेन हम यूज़ करते हैं। ठीक, देखो ये वाटर रिजर्वर है, यहाँ से वाटर एंटर होता है और फिर ये क्लिप बंद कर देते हैं। ओके, वाटर एंटर हुआ तो यहाँ तक कैपिलरी में कोई एक लेवल होगा वाटर का, ओके, वहाँ तक आएगा। और ये देखो, ये क्या है? ये एक मेटल वेसिल है जिसके अंदर सॉल्यूशन होगा, और जो सॉल्यूशन होगा उसमें जो सॉल्वेंट होगा वो वाटर ही होगा। देखो ये पिस्टन है जिससे कि हम प्रेशर लगाएँगे, और ये क्या है? प्रेशर गॉज, जिससे कि हम वो प्रेशर, अ, मेजरमेंट करेंगे उस प्रेशर का। ओके, तो ये तो हमारा क्या हो गया, सेटअप हो गया। अब हम देखेंगे कि ये काम कैसे करता है। इसको साफ कर लें तो तब देखेंगे कि ऑस्मोटिक प्रेशर का मेजरमेंट कैसे होता है। अब देखो, जो ये है, अ, ये वाटर है, ओके, तो नेट मूवमेंट किधर से किधर होगा? देखो जब ऑस्मोसिस होता है ना तो मूवमेंट तो सॉल-, अ, जो सॉल्वेंट है उसका दोनों तरफ होता है, पर जो नेट मूवमेंट होता है, जो नेट मूवमेंट होता है वो किधर से किधर होता है? Low concentration of the solution to the high concentration of the solution, या low concentration of the solute to the high concentration of the solute. तो किधर से किधर होगा? वाटर में तो कोई भी कॉन्सेंट्रेशन नहीं है, जीरो है सॉल्यूट का, इसलिए जहाँ कुछ कॉन्सेंट्रेशन होगा उधर की तरफ फ्लो वाटर होगा। देखो वाटर का फ्लो होगा, ऑस्मोसिस हो रहा है। अब देखो कैपिलरी में यहाँ पे कैपिलरी ट्यूब है, उस पर कुछ लेवल रहा होगा वाटर का, ओके, तो वो क्या होगा, डिक्रीज होगा। ओके, सपोज यहाँ पे आ गया, और यहाँ क्या होगा, देखो ये पिस्टन क्या करेगा, अपवर्ड मूवमेंट करेगा, अपवर्ड मूवमेंट करेगा। अब देखो हमें मिनिमम एक प्रेशर लगाना है, जो कि इसके डाउनवर्ड मूवमेंट को रोक दे, या कह सकते हैं इसके अपवर्ड मूवमेंट को रोक दे। मिनिमम प्रेशर होगा, और वही प्रेशर क्या होगा, ऑस्मोटिक प्रेशर होगा, क्योंकि उस प्रेशर पे ऑस्मोसिस बंद हो जाएगा। समझ में आया? अब देखो आ, कई टीचर्स क्या कहते हैं कि देखो जब ऑस्मोसिस हुआ था तो यहाँ तक लेवल आया था, अब हमें वापस ले जाना है, वो वो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, वो ऐसे कहते हैं, पर ये गलत है। अगर हम वहाँ दोबारा उस पॉइंट पे ले जाएंगे, ओके, ऐसा कोई प्रेशर लगाएंगे तो रिवर्स ऑस्मोसिस होने लग जाएगा। समझ गए? तो बस हमें क्या करना है, जो ऑस्मोसिस है वो रोकना है, मतलब ये वाटर लेवल कांस्टेंट होना चाहिए, चाहे कहीं पे भी हो, पर कांस्टेंट होना चाहिए। ये आया समझ में? ओके, तो फिर हम प्रेशर गॉज से प्रेशर देख लेते हैं कि हमने कितना प्रेशर लगाया कि ऑस्मोसिस रुक गया। अब देखो एक और चीज़ इसमें बताने लायक है, जितनी जल्दी हम सेटअप करने के बाद जितना जल्दी हम प्रेशर मेज़रमेंट कर लें या ऑस्मोसिस रोक दें या ऑस्मोटिक प्रेशर निकाल लें, उतना सही रहता है। क्यों? क्योंकि अब देखो ये लेवल अगर ज़्यादा डिक्रीज़ हो गया, ओके, ज़्यादा डिक्रीज़ हो गया तो क्या होता है, यहाँ भी लेवल इंक्रीज़ होगा, ओके, तो जो वाटर होगा, जो भी यहाँ लिक्विड इंक्रीज़ हुआ है, वो भी एक प्रेशर लगाता है, वो भी एक प्रेशर एग्जर्ट करेगा, करेगा ना। तो फिर हमारा जो मेज़रमेंट होता है ऑस्मोटिक प्रेशर का, जो भी हमारा प्रेशर गेज पे होता है, वो क्या हो जाता है, आ, गलत हो जाता है, डिक्रीज़ हो जाएगा ना, क्योंकि कुछ प्रेशर तो वाटर ही लगा दे रहा है और कुछ प्रेशर फिर हम अपना एग्जर्ट करेंगे, ओके, तो फिर हमारा जो ऑस्मोटिक प्रेशर का मेज़रमेंट होता है वो गलत हो जाता है। इसलिए जितना जल्दी करें उतना एक्यूरेट हमें मिलता है ऑस्मोटिक प्रेशर। तो ठीक है, समझ में आ गया होगा I hope. तो thank you.